कि करे जा हो अरे अब न चिड़ैया उड़ी बाज उड़े वाला बा, आ राज कर सोना हो माहौल बदले वाला बा।
वाह! आपसे भी पहले कोई यूपी का अखिलेश यादव नाम के सिंगर है जो इस गाने को गाए हैं।
तो ये किसी का मतलब घर का ये उपजा हुआ खेती नहीं है, समझ रहे हैं ना। बाज शब्द हो गया, माहौल बदलने वाला है। 2012 में तो ये मोदी जी जब चुनाव लड़ रहे थे तो उस टाइम ये वायरल हुआ था कि माहौल बदलने वाला है। एगो बिया ऐसन पगली हो जौन हमरा पे मारेले, आए हाय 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 हाय।
वाह! क्या बात! यहाँ तक कि khesarilalyadav का भी एक गाना आया है, उस पे भी थंबनेल में लिखा हुआ है माहौल बदले वाला बा।
ये टाइटल सर किसी का रजिस्टर्ड नहीं है ना, लेकिन दुख इस चीज़ से होता है कि जब bhojpuri में मैंने गाया और उस उसी टाइट अगर वो चलने लगा और उसी टाइटल को उठा के आप अपने गाने में थंबनेल पे पेस्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं दुख लगता है वो।
देखिए, सोशल मीडिया पर आपने एक bhojpuri गाना जरूर सुना होगा, राज कर सोना हो माहौल बदले वाला बा, और वही गाने को गाने वाले अभी हमारे साथ सिंगर golu gold है। इससे पहले भी इस चेहरे को आप लोग लगातार देखते होंगे, लेकिन इस समय देखा जाए तो इनके गाने के बाद लगातार विवाद चल रहा है गाना chori को लेकर। ये आरोप लगा रहे हैं कि हमारे गाना गाने के बाद बहुत सारे सिंगर लोग गाना गाते हैं, जो गाना अब तक जो है 20-30 मिलियन पहुंच जाना चाहिए, वो गाना 8 मिलियन व्यूज पहुंचा है। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद भैया, आप, आपका भी बहुत स्वागत।
आ, सबसे पहले हम चाहेंगे कि आपका जो गाना इस समय सोशल मीडिया पर धमाल म-, मचा रहा है, मतलब खासकर रील्स भी लोग काफ़ी बना रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक हर जगह वायरल है, उसी गाना के साथ चाहेंगे कि बेबाक अंदाज में शुरुआत कीजिए।
बिल्कुल, और ये दर्शकों का प्यार है, आशीर्वाद है जो मुझे मिल रहा है, और इस गाना ने सच में पूरा माहौल को बदल दिया है,
मतलब ये गाना पूरा माहौल को बदल दिया है ना,
पूरा माहौल को बदल दिया है पूरा।
तो ये गाना को थोड़ा सा एकदम बोल्डली आवाज में सुनाइए।
जरूर जरूर जरूर।
हाँ
पहले लड़की का लाइन है, लड़की बोलती है, हाँ अरे कहिया ले जान तू मचैब खलबली, आ दू दिन के लइका भइल बाटे बाहुबली।
हाँ, हम्म, वाह,
तो फिर मेरा लाइन है कि करे जा हो, अरे अब न चिड़ैया उड़ी बाज उड़े वाला बा, अब न चिड़ैया उड़ी बाज उड़े वाला बा, आ राज कर सोना हो माहौल बदले वाला बा, आ राज कर सोना हो माहौल बदले वाला बा।
हाँ, वाह, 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 क्या बात है। आपको पहले उम्मीद था कि ये गाना जैसे ही रिलीज होगा सोशल मीडिया पर धमाल मचा देगा?
बिल्कुल, एक कलाकार को अपना आ, काम से ज़रूर उम्मीद रहता है क्योंकि एक कलाकार पूरा मेहनत करके बनाता है गाना को, तो उम्मीद था मुझे कि ये गाना जब आएगा मार्केट में,
बिल्कुल। इस गाने में खर्च कितना किए थे शूटिंग में?
ये तो एग्जैक्ट आपको नहीं बता सकते हैं, वो कैलकुलेट करना पड़ेगा, वो मैं आपको बता दूंगा।
अच्छा, मतलब आजकल देखा जाता है कि जहां एक तरफ लोग फेमस होने के लिए किसी के नाम पे गाना गाते हैं, अश्लील गाना गाते हैं, जातिवाद पे गाना गाते हैं, लेकिन इतना साफ सुथरा गाना इतना हिट हो गया। पहले उम्मीद था कि ये गाना इतना हिट हो जाएगा।
बिल्कुल सर, मुझे उम्मीद था, इसलिए क्योंकि एक कलाकार बनाता है तो उसी टाइम समझ में आ जाता है कि मतलब ये गाना क्या कर सकता है, और जब दर्शकों का प्यार मिलता है, आशीर्वाद मिलता है, तो इसमें चार चांद लग जाता है।
हाँ। इस गाने से जितना आपको उम्मीद था उतना व्यूज गया कि नहीं, या फिर कम रह गया? क्योंकि बहुत सारा बातें भी आप बोल रहे हैं कि ये गाना 100 मिलियन पार पार, पार होने वाला था, लेकिन बहुत सारे लोग गाना गा दिए, उसके बाद गाना वायरल नहीं हुआ।
बिल्कुल, इससे तो उम्मीद बहुत बड़ा था। वन डे मुझे टारगेट था कि कम से कम वन डे तीन मिलियन चार मिलियन आना चाहिए था। जो वन डे में आना चाहिए था वो कम से कम तीन।
क्या कारण कि गाना अचानक से रुक गया?
अब जैसे एक गाना को आप बनाते हैं, दिन रात एक करके बनाते हैं गाने को, और उस गाने का टाइटल निकाल के अपने थंबनेल पे सारे लोग चिपकाते हैं उसको, तो कहीं ना कहीं पब्लिक डाइवर्ट होती है ना भैया, समझ रहे हैं? तो जो व्यूज़ मुझे मिलने चाहिए थे वो थोड़ा सा कम मिला।
मतलब आप कह रहे हैं कि आपके गाना गाने के बाद अनेकों लोग आपके गाना को कॉपी कर लेते हैं, चोरी कर लेते हैं। मतलब बहुत सारे लोग ये भी बात कर रहे हैं कि आपसे भी पहले कोई यूपी का अखिलेश यादव नाम के सिंगर है जो इस गाने को गाए हैं, उसके बाद आपने गाना को गाया।
जैसे आपको बता देते हैं, आप अखिलेश यादव का नाम ले रहे हैं, तो ये किसी का मतलब घर का ये उपजा हुआ खेती नहीं है, समझ रहे हैं ना? बाज शब्द हो गया, माहौल बदलने वाला है। लेकिन हाँ, दुख इस चीज़ से होता है कि भोजपुरी में मैंने पहले किया, ठीक है, और आप अगर पीछे जाते हैं 2012 में, तो ये मोदी जी जब चुनाव लड़ रहे थे तो उस टाइम ये वायरल हुआ था कि माहौल बदलने वाला है। आप अगर पता करेंगे तो आपको मिल जाएगा ये।
मतलब गाना अनेकों लोग गाए, लेकिन गाना आपका काफी वायरल हुआ।
जी बिल्कुल, मेरा वायरल हुआ भोजपुरी में। और कहने का मतलब कि मेरा जब वायरल होता है गाना तो उसका थंबनेल पे टाइटल उठा के डालना, तो कहीं ना कहीं पब्लिक
ये पहली बार आपके साथ हुआ है कि इससे पहले भी हुआ, कभी गाना गाएं और दूसरे लोग गाना को कॉपी कर ले, सेम टाइटल लगा दे, सेम थंबनेल लगा दे, गाना को चोरी कर ले, इससे पहले भी हुआ है क्या आपके साथ?
नहीं, मेरे साथ पहले नहीं हुआ है, ऐसा नहीं हुआ है।
हाँ, तो ये पहली बार हुआ है। तो अफसोस इस बात का है कि मतलब गाना गाने के बाद बहुत सारे, यहाँ तक कि khesarilalyadav का भी एक गाना आया है, उस पे भी थंबनेल में लिखा हुआ है माहौल बदले वाला बा, ऐसे कुछ करके। तो मतलब क्या वो दिन आ गया है कि बड़े-बड़े स्टार जो है वो छोटे कलाकारों का गाना को कॉपी कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं?
मुझे भैया लगता है कि जितने भी लोग कॉपी करें कोई दिक्कत नहीं है। जो गाना को पब्लिक को पब्लिक तक पहुंचना पहुंचना था वो पहुंच चुका है, बच्चा बच्चा के जुबान पे है, सारे लोग जानते हैं, तो कितना भी कोई कॉपी करे उससे फ़र्क पड़ने वाला नहीं है।
मतलब आपको लगता है कि आगे कितना भी कोई कॉपी करेगा उससे फर्क नहीं पड़ेगा। और भी बहुत सारे लोग का गाना आया है, वो भी आरोप लगा रहे हैं कि हमने पहले गाना को गाया, बाद में ये गाए, फिर उसके बाद इस तरीके का बातें करना।
ऐसा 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 बिल्कुल नहीं है सर, ये तो चेक करने वाली बात है, आप चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, मतलब इससे पहले भी काफी बार ये गाना गाया जा चुका है, माहौल बदलने वाला।
ये टाइटल सर किसी का रजिस्टर्ड नहीं है ना, लेकिन दुख इस चीज़ से होता है कि जब भोजपुरी में मैंने गाया और उस उसी टाइट अगर वो चलने लगा और उसी टाइटल को उठा के आप अपने गाने में थंबनेल पे पेस्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं दुख लगता है।
हम्म, हम्म।
वो गाना बहुत ज़्यादा चल रहा होता है और उस चीज़ को उठा के आप रोकने का कोशिश करते हैं, तो दुख वाली तो बात है।
अच्छा, आजकल एक ट्रेंड चला हुआ है, खासकर लोग जाति के नाम पे कोई अहिरान, बबुआन, ना जाने क्या क्या, मतलब जाति के नाम पे गाना गाते हैं, चाहे अश्लील गाना गाते हैं। आप नहीं सोचे कि इस गाना में थोड़ा सा अश्लीलता घुसा देते या फिर अ, यादव राजपूत ऐसे कुछ करके लिख देते तो और गाना हिट होता।
पहला बात की आपसे बता दूं भैया, कलाकार किसी एक जाति का नहीं होता है, एक मजहब का नहीं होता है।
हम्म, हम्म।
आ, कलाकार को सारे जाति के साथ सारे धर्म के लोग प्यार करते हैं, तभी वो एक कलाकार बड़ा बनता है। और मैं शुरू से ये चीज़ को लेके चलता हूँ। आ, मैं शुक्रगुजार हूँ दर्शकों का कि हर जाति से लोग मुझे प्यार करते हैं, हर वर्ग से लोग मुझे प्यार करते हैं, तो मैं इस चीज़ को नहीं मानता भैया।
अच्छा, स्टार्टिंग कब की है? मतलब भोजपुरी फील्ड में जो है शुरुआत आप कब किए थे?
भोजपुरी फील्ड में लगभग मुझे हो गया बारह या तेरह समय स्टार्ट किया।
मतलब 2012 से आज तक, मतलब बात किया जाए आठ, बारह, बारह तेरह साल हो गए आपके गाना गाते हुए।
जी सर बिल्कुल।
बारह तेरह साल से कंटिन्यू गाना गा रहे हैं। अब तक कितने गाने आपके होंगे जो हिट हो चुके हैं?
सर मैक्सिमम गाने मेरे हिट हैं।
सबसे पहला गाना के बारे में भी आपका काफ़ी चर्चा होता है कि पहला गाना जो आपका हिट हुआ वो भी साफ सुथरा गाना था, वो गाना चाहेंगे दो लाइन सुनाइए।
बिल्कुल, वो मेरे जीवन का समझिए कि सबसे पहला गाना और हिट गाना जिससे Golu Gold का पहचान हुआ था, वो गाना ऐसे है।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
हम्म, अरे जब ले न खाई लखा ले न खाना, आ कही लकी खाला त क देले माना, आ जब ले न देखे ले रहे बेचैन,
वाह। वाह।
आ खोजे घर आ जाले कवनो बहाना, बन के फूल हमर मनवा के ऊपर उ त सारा दिन झरेले, एगो बिया ऐसन पगली हो जवन हमरा पे मरेले।
वाह। क्या बात,
आए हाय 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 हाय, एगो बिया ऐसन पगली हो जवन हमरा पे मरेले।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। अच्छा, ये गाना कब रिलीज हुआ था आपका?
ये गाना भैया अ, मुझे लगता है कि चौदह या पंद्रह में रिलीज हुआ था।
मतलब 2014, अ, लगभग बात किया जाए आठ, आठ दस साल हो गया गाना रिलीज हुए ना।
जी सर, जी सर, बिल्कुल बिल्कुल।
ये गाना पे कितना व्यूज गया था?
उस टाइम जैसे यूट्यूब का उतना वो नहीं था, मतलब
कैसेट का ज़्यादा जमाना था।
जी कैसेट का था, वो स्टार्टिंग पे था, यूट्यूब का टाइम जो था स्टार्टिंग पे था।
हाँ,
और मुझे लगता है कि अभी अगर वो गाना होता तो कम से कम पाँच छः सौ मिलियन तो ज़रूर होता।
पाँच छः सौ मिलियन चला गया होता ना। आ देखिए एक समय था जब भोजपुरी में, अभी के समय भी आपको देखने को मिलता होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं जब उनका गाना हिट नहीं होता है, वायरल नहीं होता है, तो वो ना जाने अश्लील गाना गाते हैं और इसके बाद जाति के नाम पे भी गाना गाते हैं। लेकिन ये अभी के बारे में बात किया जाए, देखिए ये एकदम साफ सुथरा गाना गाए हैं और साफ सुथरा गाना जो है वो काफ़ी ट्रेंडिंग कर रहा है। यहाँ तक कि इंस्टाग्राम पे ढाई मिलियन से ज़्यादा लोग जो है इस गाने पे रील्स बना लिए हैं।
जी बिल्कुल सर,
तो अब मतलब एक अंदर से मोटिवेशन मिला हुआ कि भाई अगर हम अच्छा गाना भी गाएंगे तो लोग हमें सपोर्ट जरूर करेंगे।
बिल्कुल सर, क्योंकि मैं शुरू से गाता आया हूँ।
हाँ,
मैं, मैं मेरे मैक्सिमम गाने आप देखेंगे तो मतलब, मतलब घर में बैठ के सुन।
अश्लील गाना 2012 से आप गाना गा रहे हैं, अश्लील गाना आज तक कितने गाए हैं?
सर देखिए, जिस लाइन में मैं हूँ, मुझे हर वर्ग के, हर एज के लोग मुझे प्यार करते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि मिर्च मसाला डाल के थोड़ा मोड़ा गाना,
मतलब आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कि अश्लील गाना भी गाए इससे पहले, और भले नहीं गा।
अश्लील, अश्लील गाना नहीं गाया हूँ, उसको अश्लील इंटरटेन के लिए मैं गाया हूँ, क्योंकि दर्शकों का वैसा।
हाँ हाँ हाँ, उस गाने को लेकर आपका पहले काफी विवाद भी हुआ था, आ, दो दो बैलून ऐसे ऐसे करके कुछ गाना जो था।
अच्छा, अच्छा, तो जैसे एक कलाकार को डिमांड आता है सर, तो डिमांड के हिसाब से काम करना पड़ता है और बस डिमांड था और मैं गाना बनाया उस टाइप का।
हम्म, हाँ, पिताजी क्या करते हैं आपके?
पिताजी पहले बॉम्बे में कुक थे, अ, बड़े क्लब में वो कुकमैन थे और अभी तो मतलब गांव पे रहते हैं।
हाँ, हम्म, अच्छा, अभी गांव घर पे ही रहते हैं। घर कहाँ हुआ आपका?
मेरा जन्मभूमि सर बिहार शरीफ है।
अच्छा, बिहार शरीफ के रहने वाले हो।
बिहार शरीफ में एक गांव है म-, सिंगथू, सिंगथू करके एक गांव है, वहाँ मेरा जन्मभूमि है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और मैं शुरू से आरा में रहा हूँ।
हम्म,
लगभग मैं, अ, दस बारह साल का था तो आरा में रहा हूँ और वहीं से मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ है।
हम्म,
और आज जो भी कुछ हूँ,
हम्म। भोजपुरी के बड़े स्टार पवन खेसारी है, आपका फेवरेट कौन सा है इसमें से?
दोनों लोग फेवरेट हैं। एक एक्टिंग के मामले
नहीं, एक तो होंगे जो दिल से जिन्हें मानते होंगे कि नहीं भाई <laughs> ये हमारे फेवरेट है।
आप कंट्रोवर्सी, आप कंट्रोवर्सी वाला सवाल कर रहे हैं।
हर किसी का एक नहीं, कंट्रोवर्सी नहीं, हर हर कलाकार का जो है एक फेवरेट होता है कि भाई हम इसको देखकर थोड़ा फॉलो कर रहे हैं।
देखिए भैया, मेरे मायने में अगर जाएंगे, मेरे दिल से अगर पूछेंगे तो दोनों लोग अच्छे हैं।
हाँ
एक एक्टिंग के मामले में अच्छे हैं और एक सिंगिंग के मामले में बहुत अच्छे हैं।
हाँ, आपको भी पता है कि अगर एक तरफा करेंगे तो फिर भोजपुरी का ऑडियंस जो है <laughs> सब लोग गाना सुनते हैं।
ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है भैया, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हाँ
आप देखिए, सबका चॉइस होता है, आप चॉइस पूछें तो चॉइस बताने में किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ, हम्म
कोई अपने पे ले ले तो ये अन्यथा वाली बात हो जाएगी, समझ रहे हैं ना?
हम्म हम्म।
हाँ, तो ऐसा कुछ नहीं है।
अभी लेटेस्ट में कौन सा गाना आने वाला है आपका?
लेटेस्ट में अभी सर परसों गाना मेरा एक रिलीज हुआ है वेब म्यूजिक से, यूट्यूब चैनल वेब म्यूजिक पर रिलीज हुआ है और बहुत अच्छा गाना है, बहुत प्यार मिल रहा है, रे पगली करके है सर।
हम्म, अच्छा, हम्म, अच्छा, वो थोड़ा सा गुनगुना दीजिए उसको।
बिल्कुल, उसका पंचलाइन ही सुनाते हैं।
इसका ऐसे है कि हाँ अरे भागे में तो जरूर रे पगली बाकी तोरा के लेके, अरे भागे में तो जरूर रे पगली बाकी तोरा के लेके, ऐसे।
चलिए चलिए, बाकी Golu Gold जी हमारे साथ जुड़े, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा आप गाना गा रहे हैं, लेकिन एक चीज़ें हम आपसे कहना चाहेंगे कि कोशिश कीजिए कि हमेशा अच्छा गाना गाएं, क्योंकि bhojpuri को लेकर हालांकि अब bhojpuri पहले से काफ़ी बदल चुका है। bhojpuri का कलाकार बॉलीवुड में जाके गाना गा रहा है तो इससे bhojpuri का मान और सम्मान बढ़ रहा है, लेकिन बाहर जाने पे लोग जो है जब भी bhojpuri का नाम लिया जाता है तो लोग एक अलग दृष्टिकोण से देखते हैं कि bhojpuri वहीं जहाँ पर अश्लील गाना गाए जाते हैं। तो एक अपील रहेगा कि आप हमेशा प्रयास कीजिए कि हमेशा अच्छा गाना ही गाएं।
बिल्कुल सर, और मेरे मैक्सिमम गाने अच्छे होते हैं और आप ये बोल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात बोल रहे हैं आप, इस पे अमल ज़रूर किया जाएगा।
हाँ। हाँ। हाँ।
और आप लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भाई video नहीं देखे माहौल बदले वाला का, तो आप सब YouTube channel Golu Gold entertainment पे जाएं और माहौल बदले वाला है, बिल्कुल सर, माहौल बदले वाला का video रिलीज हो चुका है और आप सब भर भर के प्यार दे रहे हैं, आशीर्वाद दे रहे हैं।
हाँ। अपना भी माहौल एकदम बदल के।
और इतना प्यार दीजिए, इतना आशीर्वाद दीजिए कि जल्दी 100 मिलियन का केक काटे और आप सबको भी शामिल करें।
बाकी आप सभी को पता होगा कि अभी बहुत सारे ऐसे भी कलाकार हैं जो फेमस होने के लिए, वायरल होने के लिए अश्लील गाना गाते हैं, किसी के जाति के नाम पे गाना गाते हैं, लेकिन Golu Gold ने साबित कर दिया कि भाई साहब अगर आप अच्छे गाना भी गाते हैं तो आप फेमस हो सकते हैं, वायरल हो सकते हैं। बाकी इनके पूरे video को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें जरूर दें। आप हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।